बॉलिवुड मुवी तूफान ट्रेलर देखके लगा था कि एकदम धासू मुवी होगी मतलब एकदम बढ़िया पर उतनी अच्छी है नहीं जितनी उमीद थी ओर और ठीक ठाक मुवी है बस अगर तुम लोग को कोई नियो बॉलिवुड मुवी सिर्फ टाइम पास के लिए देखनी है जो तुम लोग ये मुवी देख सकते हो वरना अगर कुछ और अच्छा देखने को है तो वो देख लेना और ये मुवी बाद में देख लेना या अगर नहीं भी देख हो तब भी चलेगा तो जिसको से बितना ही जानना था कि ये मुवी अच्छी है या बुरी तो वो इस वीडियो को यहें पर छोड़के जा सकता है और जिन्हें थोड़ा डिटेल में जानना है वो आगे इस वीडियो को कंटिनुर कर सकते हैं तो ये मूवी डारेक्ट की है राकेश ओम प्रकास महरा ने ये वही डारेक्टर है जिन्होंने भाग मिलका बाग डारेक्ट की थी और इस बात को ट्रेलर में मैंशन मी किया गया था ट्रेलर तो अच्छा था ही और जब ये देखा कि ये फिल्म उन्होंने डारेक्ट करी है ज इस वे ये से उमीद थोड़ी और जबर बढ़ गई थी लगा था कि हाँ यार मूवी तो अच्छी होगी पर जैसे कि मैंने बता है कि मूवी उतनी अच्छी नहीं है प्लस ये मूवी धाइगंटे से उपर की है पर प्रॉब्लम ये नहीं है कि ये मूवी धाइगंटे से उप परकी है प्रोब्लम है इस मूवी की स्टोरी का स्क्रीन प्ले पर उससे पहले बात करते हैं स्टोरी की तो स्टोरी कुछ ऐसी है कि एक करेक्टर है अजीज अली उर्फ अज्जू भाई जो की एक गुंडा है और हफ्ता वसूली का काम करता है तो शुरवात में ही अज्जू जाते हैं किसी को फोड़ने और उस लड़ाई में ऐसे टीज किया गया है कि अज्जू भाई का मुक्का काफी अच्छा है तो उस लड़ाई में अज्जू भाई को भी चोट लगती है तो अज्जू भाई जाते हैं एक चरेकी होस्पिटल में जो की वही हैं जहां वो रहत पहली कि अज्जु भाई का मुक्का बहुत अच्छा है और दूसरी इस मूवी की हिरोइन डॉक्टर अनन्या प्रभू अब आई की स्टोरी में अज्जु भाई जाते हैं एक जिम में जो कि जिम और बॉक्सिंग क्लब दोनों ही हैं मतलब तो इन बन अब इस सीन में अज्ज बन अब इस स्टोरी आगे बढ़ती हैं और इसी सिंपल और सीधे स्क्रीन प्रेंप्ले की वज़े से स्टोरी बहुत ही ज्याद़ प्रेडिक्टेवल हो जाती हैं इतनी प्रेडिक्टेवल कि तुम लोग एक बार देखके ही समझ जाओगे कि आगे क्या होने वाला है। यहां तक कि तुम लोगों को ये भी समझ आ जाएगा कि आगे जाके जो लटकी के फादर साब हैं उन्हें प्रॉब्लम होगी हीरो और हीरोन के रिलेशन से। और उपर से जो प्रॉब्लम की वज़े दिखाई गई है वो इतनी शौट में दिखाई गई है कि अगर तुम लोगों ने वो छोटा सा सीन मिस कर दिया तो तुम लोगों को पूरी मूवी में प्रॉब्लम का रिजन समझ में ही नहीं आएगा। प्लस सिंपल स्क्रीन प्ली की वज़े से ये मूवी हमें बहुती कम पॉइंट्स पर सप्राइज करती है। प्लस मूवी में जो एक काफी अच्छा खासा सीरेस पॉइंट था जो कि ये था कि हिरोईन के फादर साथ की नराजगी कि क्यों वो अपनी बेटी और दमात को अपने से दूर रखते हैं। इस पॉइंट को मूवी में बिल्कुल भी स्क्रीन टाइम नहीं मिला जिसके वज़े से ओडियंस ये समझ पाए या ओडियंस को ऐसा लगे कि हाँ ये जो भी मूवी में हो रहा है वो ठीक हो रहा है या इस वज़े से हो रहा है। बलकि इसकी जगह ऐसा लगता है कि फादर साब की नराजगी ओवर हो रही है। वीडियो बन जाती है और वो वीडियो न्यूज चैनल पर पहुँच जाती है जिसकी वेसे अज्जू भाई पर 5 साल तक का बैंड लग जाता है। अब जब ये बात हिरोईन को पता लगती है तो हिरोईन अज्जू भाई को चाटा मार कर और सुना कर वहां से निकल जाती है। अब सच में मुझे ये सीन देखकर ऐसा लगा था कि भाई ये अब जल्दी वापस नहीं आने वाली है। ये अगर आएगी तो शायद एंड में आएगी। ये शायद पहले थोड़ा स्ट्रवल दिखा दें हिरो का हिरोईन के बिना शायद तब आएगी। पर भाई हिरो का दोस्त गया हिरोईन से बोलने कि वो तुम्हारे भी न मर जाएगा इसलिए तुम चलो उसके पास। और भाई अगले ही सीन में हिरोईन हिरो के पास और वो भी कब जब हिरो नाश्ता बना रहा था। और यह सीन उस डायलब के ज़स्त बात का है जब हिरो के दोस्त ने ये बोला था कि तुम चलो उसके पास य नावो मर जाएगा। पर भाई नहीं, लॉंडा नास्ता बना रहा था, वो भी अपने लिए, वो भी अराम से, इस सीन को देखने के बाद मेरे दिल से सिर्फ एक ही आवाज दिख ली, कि हीरो तो नहीं, बलकि और जबूर मर जाएगी इस सीन को देखकर हस्ते हस्ते, अब अगर कुछ से फाइट जीत रहा है, बलकि फाइट देखकर ऐसा लगता है, कि हाँ, हीरो फाइट जीतने के लिए काफी स्ट्रगल कर रहा है, यही एक बात थी, जो मुझे एंग की फाइट में अच्छी लगी थी, उसके इलावा यार मुझे इस मूवी में जादा कुछ पसंद नहीं जितनी उमीद थी, वो उमीद बेकार हुए, यह जो मुवी थी, वो उमीद पेती खरी नहीं उतरी, पर ट्रेल देखके लगा था, कि हाँ, यह अर अच्छी मुवी होगी, पर अब नहीं लिख ली, तो कोई बात नहीं लिख ली, तो बस फिलाल आज के लिए इतना ही, तो अगर तुम लोगों को यह मुवी देखनी हो, तो टाइम पास के लिए देख लेना, बनना वरकुल और अच्छा देखनी के लिए हो, तो वो देख लेना, और अगर तुम लोगों ने मुवी यह देख ली है, तो मुझे नीचे कमेंट करके बताना, कि तुम लोगों को यह म नेक्स वीडियो में